Hello friends, welcome to New Oxford Education. चलिए हम आज 69th bpsc का Test no -1 बनाने जा रहे हैं। ये आपका आस्था IAS का Test Paper-1 है, आपका पेपर 1 है। ये आपका इसमें आपका 150 प्रश्न है और ये आपका नए पैटर्न पर आधारित है। इसमें जैसे आप देख सकते हैं कि इसमें आपका ऑप्शन ई नहीं है। जैसे bpsc कह चुका है कि आप ऑप्शन ई नहीं रहेंगे, इसी पैटर्न पर आप आपका टेस्ट लिया जा रहा है, आपका ऑप्शन ई इसमें नहीं है। तो ये आपके लिए अच्छी बात है। और चलिए हम शुरू करते हैं। आपको पता होगा कि 30 सितंबर का आपको एग्ज़ाम है bpsc का। 69th bpsc का आपका एग्ज़ाम कब है? तो 30 सितंबर का है। तो लगभग आपके पास 4 मंथ का समय है। तो 4 मंथ का समय है, इसमें अच्छे से तैयारी कीजिए और आप अभी से प्रैक्टिस सेट लगाकर देखिए कि आपका तैयारी किस तरह जा रहा है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। और इस वीडियो को आप जो आप bpsc शिक्षक अभ्यर्थी है, bpsc शिक्षक वाले अभ्यर्थी है, वो भी देखें, क्योंकि आपका ये भी एग्ज़ाम bpsc ही कंडक्ट कराएंगे, इसके लिए यह फ़ायदेमंद रहेगा। चलिए हम शुरू करते हैं। फर्स्ट प्रश्न आपका है कि मालाबार सैन्य अभ्यास के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है। ध्यान दीजिएगा, करें कौन सा कथन असत्य है यानी गलत है। ऑप्शन ए है कि क्वाड देश भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान के बीच यह अभ्यास प्रत्येक वर्ष आयोजित होता है, बिल्कुल सही है। सेकेंड ऑप्शन आपका है बी है कि 2022 में इस अभ्यास का आयोजन जापान की मेजबानी में किया गया, यह भी सही है आपका। तो ए सही है, बी सही है। सी है आपका कि 2023 में इस अभ्यास का आयोजन भारत की मेजबानी में किया जाएगा, ये आपका गलत है। डी है कि 2023 में इस अभ्यास का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में की मेजबानी में किया जाएगा, ये आपका सही है। तो आपका हो गया इसका आंसर क्या, ऑप्शन सी। ये आपका 2023 में भारत में नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया में होगा, इसे याद रखिएगा। सेकेंड क्वेश्चन आपका है कि प्रवासी भारतीय दिवस के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है। असत्य माने गलत है। चलिए हम ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन ए है कि यह प्रत्येक 2 वर्षों पर 9 जनवरी को मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। बी है आपका कि सत्रहवां, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस 2023 को इंदौर यानी भोपाल में मनाया गया, ये भी सही आपका, बी भी सही है। सी है कि सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस के मुख्य अतिथि के रूप में मॉरिशस के प्रधानमंत्री मॉरिशस के नहीं थे, ये थे आपका गुयाना के राष्ट्रपति थे मोहम्मद इरफान अली। कहाँ के? गुयाना के राष्ट्रपति थे मुख्य अतिथि मोहम्मद इरफान अली। और आपका थे सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका संतोखी। तो याद रखिएगा। तो आपका ऑप्शन सी गलत हो जाएंगे, ए सही है, बी सही है, सी आपका गलत है। डी है कि गांधी जी के अफ्रीका से भारत आने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ये भी आपका सही है। आपका हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 3।
क्वेश्चन है कि भारत का इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का आयोजन नई दिल्ली में प्रगति मैदान पर किया गया। इस संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? फिर आपसे पूछ रहा है कौन सा कथन गलत है। चलिए हम ऑप्शन देखते हैं। ये आपका है कि इस अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का उद्घाटन केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल द्वारा किया गया, बिल्कुल सही है। सेकेंड आपका है कि साझेदार साझेदार राज्य था बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र, यह भी आपका सही है। फिर आपका सी है कि फोकस राज्य केरल और उत्तर प्रदेश, यह भी सही आपका है कि सर्वश्रेष्ठ राज्य आपका बिहार, ये आपका गलत है। तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएंगे, क्योंकि आपसे पूछ रहा है कौन सा कथन गलत है, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया है? तो ये लगाया भारत, याद रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन है कि भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई का कमान संभालने वाली पहली भारतीय अधिकारी कौन बनी है? तो ये बनी है सालिजा धामी, ऑप्शन आपका बी हो जाएंगे, याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका करंट अफेयर का। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सिक्स कि पटना जिले में स्थित किस गांव के पीतल उद्योग को उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद के तर्ज पर विकसित करने की योजना बनाई है? तो ये आपका गांव का है परेख, क्या है सॉरी परेव, क्या गांव है परेव, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के विशेष दूत के रूप में नियुक्त होने वाले पहले एशियाई कौन बने हैं? पहली एशियाई बने हैं, याद रखिएगा doctor K P Ashwini, doctor K P Ashwini, option A हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर आपका एट है कि पर्यटन को प्रोत्साहन देने के लिए के लिए विशाल स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन प्रदर्शनी यानी fit F I T U R किस देश ने जनवरी 2023 में आयोजित हुई? ये कहाँ पर हुई है? याद रखिएगा ये हुआ आपका कहाँ, स्पेन में, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है question number nine. Question number nine आपका तेलुगु फिल्म आर आर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ध्यान दीजिएगा कौन सा कथन सही है। चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। ऑप्शन वन है आपका कि इसके गाने नाटू नाटू ने गोल्डन ग्लोबल अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता, बिल्कुल सही है। सेकेंड है कि नाटू नाटू गाने के लिए फिल्म क्रिटिक्स चॉइस पुरस्कार 2023 जीता है। फिर थ्री आपका कि आर आर को ऑस्कर पुरस्कार 2023 के लिए विदेशी भाषा संवर्ग में नामित किया है। आपका थ्री गलत है, टू आपका सही है, आपका हो जाएगा Option number, option number A हो जाएंगे, केवल वन एंड टू, केवल वन एंड टू। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर है आपका टेन। क्वेश्चन है कि हाल ही में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना आपका राजस्थान, याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएंगे राजस्थान। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर अलेवन। क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी annual state of education report दो हज़ार बाईस के अनुसार किस राज्य में स्कूली बच्चों का गणित और अंग्रेजी दक्षता में अत्यधिक सुधार हुआ है? तो ये हुआ आपका बिहार, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन है कि उन्नीसवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक दो हज़ार तेईस कहाँ हुई है? कहाँ हुई है? तो ये हुआ आपका बैंकॉक में, ऑप्शन सी हो जाएंगे। कहाँ हुआ है? बैंकॉक में, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर आपका है थर्टीन। क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा भूल भुलैया उद्यान, भूल भुलैया उद्यान और मियावाकी वन उद्यान का कहाँ किया गया उद्घाटन, कहाँ किया गया? तो ये किया गया आपका एकता नगर गुजरात में। कहाँ किया? एकता नगर गुजरात में। ये जितना भी आपका जो अभी current affairs का प्रश्न है ये सभी आपका इंपॉर्टेंट है, इसे आप ऐसे कीजिएगा, उसे नोट डाउन कर लीजिएगा, ये आपके लिए बेटर रहेगा, एग्जाम टाइम के, के समय में आपका रिवाइज करने के लिए आसान रहेगा। इसीलिए ये सभी प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट कर लीजिए कॉपी में, और जितने भी हम टेस्ट करवाएंगे सभी में से जो आपका current affairs है उसे नोट करते जाइएगा, तो आपका एक अच्छा खासा एग्जाम से पहले current affairs का प्रश्न हो जाएंगे, उसको रिवाइज करके एग्जाम में जाइएगा तो आपको हेल्पफुल रहेगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपका चौदह कि मोहम्मद शहाबुद्दीन चीपू ने किस देश के सबसे लंबे तक राष्ट्रपति रहने वाले मोहम्मद अब्दुल हामिद का स्थान लेंगे? तो ये है आपका बांग्लादेश। कहाँ के है? बांग्लादेश। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर आपका है पंद्रह। क्वेश्चन है कि हाल ही में, हाल ही में मिसेज इंडिया दो हज़ार तेईस के लिए किसे चुना है? हाल ही में मिसेज दो, मिसेज इंडिया दो हज़ार तेईस के लिए किसे चुना है? तो आपका किसी ऑप्शन में नहीं है, ये चुना गया है नंदिनी गुप्ता। किसे? नंदिनी गुप्ता को, जो आपका राजस्थान के रहने वाली है, नंदिनी गुप्ता। आपका ऑप्शन हो जाएगा ई, इनमें से कोई नहीं। देखिए कैसा ऑप्शन दिया आपका, इनमें से कोई नहीं। कौन है? याद रखिएगा नंदिनी गुप्ता। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर है सोलह। क्वेश्चन है कि हाल ही में वकीलों की सुरक्षा के लिए अधिवक्ता संरक्षण कानून लाने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना आपका राजस्थान, ऑप्शन बी हो जाएंगे, जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल्ली हाट के तर्ज पर किस जिले में मिथिला हाट का लोकार्पण किया है? तो ये किया आपका मधुबनी में, और मधुबनी में कहाँ? तो एक अररिया संग्राम जगह है, अररिया संग्राम में किया है मधुबनी में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 18 है कि हाल ही में 2023 की दुनिया के महानतम स्थानों के टाइम्स सूची में निम्नलिखित में से किन दो भारतीय स्थानों को, यानी भारतीयों को स्थान में शामिल किया गया है, भारतीय स्थानों को शामिल किया गया है। तो आपका 18 को हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि मयूरभंज और लद्दाख को। किसको शामिल किया? मयूरभंज और लद्दाख को, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 आपका कि वर्ष 2023 में बिहार के किन हस्तियों को पद्मश्री से सम्मानित नहीं किया गया है? तो ये आपका ये आनंद कुमार को किया गया है, सुभद्रा देवी इसको भी किया गया, कपिल देव प्रसाद इसको भी किया गया, लेकिन दरोगा राय इसे नहीं किया गया है। एक चीज़ और याद, याद रखिएगा आप, एक चीज़ और याद रखिएगा कि इस बार कितने व्यक्ति को पद्म पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया आपका 106 व्यक्ति को। कितने व्यक्ति को दिया है? 106 व्यक्ति को दिया गया है, जिसमें पद्म भूषण मिला है, सॉरी पद्म विभूषण मिला 6 व्यक्ति को, और आपका पद्म भूषण मिला है 9 व्यक्ति को, और आपका पद्मश्री अवार्ड मिला है 91 व्यक्ति को। इसे जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर आपका 20। क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? चलिए ऑप्शन ए पढ़ते हैं। ये आपका है कि बीबी माई स्टोरी बेंजामिन तेंदुआ, बिल्कुल सही आपका ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। बी आपका है Tomb of Sands Geetanjali Shree, ये भी सही आपका। Home in the world Amartya Sen, ये भी आपका सही है। अनवांटेड का गुलाम नबी आज़ाद, ये आपका गलत है, इसका आपका गुलाम नबी आज़ाद नहीं है, याद रखिएगा। ये आपका, ये आपका अभय नंद, कौन है? अभय नंद, अभय नंद है आपका, इसका लेखक कौन है? अभय नंद है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, यानी कौन सही सुमेलित नहीं है। ये आपका है कि छिहत्तरवें सत्र के यूएनओ का अध्यक्ष अब्दुल्ला शाहिद, फिर आपका है डब्ल्यू टी ओ के महानिदेशक टेड्रोस अधनोम, ये बिल्कुल सही है आपका। फिर आईएमएफ के प्रबंधक है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, ये भी आपका सही है। विश्व बैंक के अध्यक्ष आपका अजय बंगा है, ये आपका अभी नहीं है लेकिन ये आपका कार्यभार संभालेंगे, याद रखिएगा 2 जून 2023 से। कब से संभालेंगे? 2 जून 2023 से संभालेंगे। इसीलिए आपका ऑप्शन के अनुसार आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे, क्योंकि वर्तमान में आपसे पूछ रहा है अभी के समय में, तो अभी के समय ये अध्यक्ष नहीं है। हाँ, इसके अध्यक्ष को आपको नामित किया गया है, लेकिन इसका कार्यभार आएगा 2 जून 2023 से, इसीलिए इसका आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर है आपका बाईस। क्या है क्वेश्चन नंबर बाईस है कि निम्न से कौन सुमेलित है, यानी कौन सही सुमेलित है। देखिए जो बाइडन छियालीसवें राष्ट्रपति है अमेरिका का, ठीक है। शहबाज शरीफ तेईसवें प्रधानमंत्री है कहाँ का, पाकिस्तान का, बिल्कुल सही है। ऋषि सुनक संतावनवां ब्रिटेन के प्रधानमंत्री है, आपका ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, यानी आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन आपका है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किस वर्ष तक हर खेत में सिंचाई निश्चित योजना को पूरा करने का निर्देश दिया गया है? ये दिया गया आपका 2025 तक। कब तक? 2025 तक पूरा करने का लक्ष्य दिया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन है कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में कौन सर्वोच्च रैंकिंग पाने वाला भारतीय संस्थान बन गया है? तो ये आपका ऑप्शन ए हो जाएंगे, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 आपका कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बैठक का आयोजन वर्ष 2023 में भारत के किस शहर में किया जाएगा? भारत के किस शहर में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपका मुंबई में, ऑप्शन बी हो जाएंगे। कहाँ किया जाएगा? मुंबई में। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार 2005 से 6 और 2019 से 21 के बीच भारत के कितने लोग गरीबी से बाहर आए हैं? तो ये आए हैं आपका 41 करोड़। कितना? 41 करोड़। इस डाटा को आप याद रखिएगा क्योंकि आपको bpsc आपका डाटा अधिक पूछते हैं, इसलिए याद रखिएगा कितना? 41 करोड़। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन है कि 22 मार्च 2023 को बिहार अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये मनाया एक सौ ग्यारहवां। बिहार का स्थापना हुआ था आपका 22 मार्च, याद रखिएगा 22 मार्च 1912 को, इसीलिए 22 मार्च को प्रत्येक वर्ष बिहार स्थापना दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर है आपका 28। यह भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि हाल ही में प्रधानमंत्री ने श्री सिद्धो रोड रेलवे स्टेशन पर 1.5 किलोमीटर लंबे विश्व के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म, विश्व के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का किस स्थान पर उद्घाटन किया है? तो ये किया आपका कर्नाटक के हुगली में, हुबली में, सॉरी, कर्नाटक के हुबली में। याद रखिएगा कर्नाटक के हुबली का आप प्लेटफॉर्म सबसे लंबा प्लेटफॉर्म हो गया विश्व के, ऑप्शन आपका ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे doctor A P J Abdul Kalam life time achievement award 2023 से प्रदान किया गया है? 2023 से प्रदान किया गया है, तो ये किया गया आपका टी के रंगाराजन। किसको? टी के रंगाराजन, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 30।
क्वेश्चन नंबर थर्टी है कि एक साइड दिया आपका राज्य या केंद्र शासित प्रदेश और दूसरे साइड दिया आपका राज्यपाल। कह रहा है कौन सा सुमेलित है, यानी कौन सा सही सुमेलित है। चलिए देखते हैं। लद्दाख, तो लद्दाख का आपका बी डी मिश्रा बिल्कुल सही है, राज्यपाल है वहाँ का। फिर आपका बिहार, तो बिहार का राज्यपाल है राजेंद्र विश्वनाथ अलंकर, ये भी सही है। असम है तो असम का आपका है गुलाब चंद्र कटारिया, यानी आपका ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, इसीलिए ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में नाटो का सबसे न्यूनतम सदस्य कौन है, नवीनतम सदस्य कौन है, यानी नया सदस्य कौन है, तो ये बना आपका फिनलैंड, ऑप्शन ए हो जाएंगे। कौन बना है? फिनलैंड। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, थर्टी टू तो आपका यहाँ तक आपका करंट अफेयर का प्रश्न था, यानी थर्टी वन तक था। तो आप सोच सकते हैं कि bpsc में आपका लगभग तीस से पैंतीस क्वेश्चन आपका करंट अफेयर का रहता है, इसीलिए करंट अफेयर पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, अभी से आप करंट अफेयर पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर है आपका थर्टी टू। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से असत्य कथन को चयन कीजिए, यानी जो गलत ऑप्शन है आपका उसको चयन करना है। ऑप्शन ए है कि संसदीय व्यवस्था में कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है, बिल्कुल आपका सही है। बी है कि अध्यक्षीय शासन व्यवस्था में कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होते हैं, ये भी आपका सही है। ऑप्शन सी है कि संसदीय सरकार को सरकार का वेट यानी वेस्टमिंस्टर स्वरूप भी कहा जाता है, आपका ये भी सही है, यानी आपका ऑप्शन ई हो जाएंगे उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन सा गलत है? तो सभी सही है, इसीलिए आपका डी हो जाएंगे उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अधिकार का संबंध अनुच्छेद इक्कीस के दायरे में नहीं आता है। आपको पता होगा कि अनुच्छेद इक्कीस में है क्या प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, किसका उल्लेख है? प्राण और दैहिक स्वतंत्रता। तो इसमें आपका मृत्युदंड नहीं आते हैं, मृत्युदंड नहीं आते हैं, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। क्वेश्चन है कि लोक नियोजन के मामले में के अवसर की समानता का अधिकार का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो ये आपका अनुच्छेद सोलह है, सोलह में दिया गया अवसर की समानता। पंद्रह में क्या आपका, तो पंद्रह में लिंग धर्म जाति के आधार पर भेदभाव निषेध। फिर आपका है अनुच्छेद इक्कीस में क्या है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा साधारण बहुमत द्वारा संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत आता है। बहुत अच्छा प्रश्न आपका है कि संवैधानिक संशोधन के द्वारा साधारण बहुमत के द्वारा संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन ए है कि संघ एवं राज्यों के बीच विधायी शक्तियों का वितरण। बी है आपका कि आधिकारिक भाषा का प्रयोग, बिल्कुल आपका सही हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएंगे।
नेक्स्ट आपका ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन है कि पंचायती राज के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। ध्यान दीजिए, ऑप्शन क्या है, असत्य है यानी गलत है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है कि पंचायती राज व्यवस्था प्राचीन काल से भारतीय ग्रामीण जीवन का एक अभिन्न अंग रही है, बिल्कुल सही है। बी आपका है कि तिहत्तरवां संशोधन 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी हुआ, ये भी आपका सही है। सी आपका है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 243 का जी उसके महत्व को बढ़ाया है, ये भी आपका सही है। डी है आपका कि पंचायती राज का शुरुआत मध्य प्रदेश नहीं, मध्य प्रदेश से नहीं हुआ था, ये आपका राजस्थान के नागौर जिला से हुआ था, इसलिए आपका ऑप्शन डी क्या है, गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, क्योंकि कह रहा है कौन सा असत्य है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय मंत्रिमंडल का सही विवरण नहीं है। कौन सा केंद्रीय मंत्रिमंडल का सही विवरण नहीं है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है कि यह उस समय तक सत्ता में रहता है जब तक उसे संसद में विश्वास प्राप्त हो, बिल्कुल सही है। बी आपका है कि संसद के बाहर के किसी व्यक्ति को कभी भी मंत्रिमंडल का सदस्य नियुक्त नहीं किया जा सकता है, यही आपका गलत है, किया जा नहीं यहाँ पर नहीं होगा। क्या आपका यहाँ पर नहीं नहीं होगा, कर सकते हैं, किसी व्यक्ति को कर सकते हैं, लेकिन इसमें है कि छः महीना के अंदर उसे संसद बनाना पड़ेगा, या चाहे लोकसभा का या सदस्य हो चाहे राज्यसभा का सदस्य हो, लेकिन वो कर सकते हैं। आपका ऑप्शन बी ही गलत हो गया। सी क्या है, यह संसद के प्रति उत्तरदायी है, बिल्कुल सही है। डी क्या है, केंद्रीय मंत्रिमंडल का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, यह भी आपका सही है। तो कौन सा गलत था, ऑप्शन बी आपका गलत था। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा विधान परिषद सदस्य बनने के बारे में सही नहीं है। विधान परिषद के सदस्य के बारे में सही नहीं है। ऑप्शन ए है कि वह भारत का नागरिक हो और कम से कम 30 वर्ष का उम्र हो, बिल्कुल सही है। बी आपका है कि वह भारत या राज्य सरकार के किसी लाभ के पद पर धारण नहीं किए हो, ये भी सही आपका। सी है कि उसका नाम संबंधित राज्य के मतदाता सूची में नहीं हो, यही आपका गलत है। मतदाता सूची में हो नहीं, नहीं होगा यहाँ पर कि उसका नाम संबंधित राज्य की मतदाता सूची में हो, यहाँ पर क्या है नहीं हो, इसीलिए आपका ऑप्शन सी क्या है गलत है। डी क्या है कि विधान परिषद कुल छः राज्यों में है, बिल्कुल आपका सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएंगे। आपसे पूछ रहा है कौन सा सही नहीं है, इसीलिए।
नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन है कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित है? आपको पता होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन है। अनुच्छेद तीन सौ बावन है। अनुच्छेद तीन सौ बावन में आपका क्या है? राष्ट्रीय आपात का वर्णन है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन का वर्णन है और आपका अनुच्छेद तीन सौ साठ में क्या है? वित्तीय आपात का वर्णन है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपका, आपका राष्ट्रीय आपात है कब लगता है? ये आपका युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह के आधार पर क्या लगते हैं आपको? राष्ट्रीय आपातकाल लगते हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि भारत में सर्वप्रथम आपका कब लगा था राष्ट्रीय आपात? ये लगा था उन्नीस सौ बासठ में, भारत पाकिस्तान युद्ध के समय में, सॉरी भारत पाकिस्तान नहीं, भारत चीन के युद्ध के समय में उन्नीस सौ बासठ में चीन के साथ युद्ध हुआ था। उसके बाद लगा उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध के समय में, फिर लगा आपका एक बार उन्नीस सौ पचहत्तर में, उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ कब लगा? उन्नीस सौ आपका पचहत्तर में लगा। कब? उन्नीस सौ पचहत्तर में। तो तीन बार अभी तक राष्ट्रीय आपात लग चुका है। आपका वित्तीय आपात अभी एक बार भी नहीं लगा है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर आपका है फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है कि एक पंचायत, एक पंचायत समिति किस स्तर पर पंचायती राज का संचालन करती है? ये करती है आपका ब्लॉक स्तर पर। कौन है? पंचायत समिति है, ये किस पर करता है? ब्लॉक स्तर पर करता है। आपका ग्राम स्तर पर करता है ग्राम पंचायत, जिला स्तर पर करता है आपका जिला परिषद। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। क्वेश्चन है कि राज्यसभा के प्रतिनिधित्व में शामिल है, राज्यसभा के प्रतिनिधित्व में शामिल है। ऑप्शन ए है कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य, बिल्कुल ठीक है। आपका किसमें? इसमें बारह सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। कितने करते हैं? बारह सदस्य को राष्ट्रपति राज्यसभा में मनोनीत करते हैं। फिर आपका है, आपका है ऑप्शन बी क्या है कि भारत नागरिकों द्वारा सीधे चुने गए सदस्य, ये आपका गलत है, नागरिक इसे नहीं चुनते हैं। ऑप्शन ए आपका सही है। आपका सी है कि अप्रत्यक्ष रूप से नागरिकों द्वारा उनके प्रतिनिधियों के माध्यम से चुने गए सदस्य, ये भी आपका सही है। तो आपका इसका आंसर हो जाएगा option A and C. Option D क्या है? उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी आपका सही नहीं है। इसका आंसर होना चाहिए केवल ए एंड सी। क्या होना चाहिए? ए एंड सी। तो आपका हो जाएगा इसका ऑप्शन ए एंड सी, लेकिन ऑप्शन कहीं नहीं दिया है, कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में विनय पिटक एवं सूत्र पिटक का संकलन हुआ है? विनय पिटक एवं सूत्र पिटक का संकलन हुआ तो ये हुआ आपका शुभकामी, शुभकामी ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। क्वेश्चन है कि कौन सा युग्म सुमेलित है, यानी सही सुमेलित है।
कालीबंगा राजस्थान बिल्कुल सही है कि मालवन गुजरात। फिर आपका सी है अमम खेड़ी उत्तर प्रदेश, आपका ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल पाकिस्तान में अवस्थित नहीं है? तो ये आपका रोपड़, रोपड़ कहाँ है आपका? पंजाब में, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन है कि धर्म सुधार आंदोलन के दौरान वैदिक धर्म की प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित करने के निम्न में से किसकी भूमिका नहीं है? ध्यान दीजिए किसकी भूमिका नहीं है। क्वेश्चन पर यह क्या है, क्वेश्चन आपका है कि धर्म सुधार आंदोलन के दौरान वैदिक धर्म की प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित करने में निम्न में से किसकी भूमिका नहीं है? किसकी भूमिका नहीं है? ये जगह आपका option C Swami Vivekananda, Swami Vivekananda. Next आपका है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन है कि वैदिक संहिताओं के उल्लेख देवी सो देवी तमा और मती तमा शब्द का आशय क्या है? दोनों का आशय क्या है? ये आपका नदियों के नाम है। क्या आपका नदियों के नाम है, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है 47 है। क्वेश्चन है कि सभी भक्ति आंदोलन के संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने एक समान विशेषता थी कि उन्होंने अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। बिल्कुल सही है, आपका ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन है कि मध्यकालीन इतिहास में दार उल सफा किस विभाग से संबंधित था? दार उल सफा किस विभाग से था? तो ये था आपका राजकीय अस्पताल से, ऑप्शन ए हो जाएंगे। यह विभाग आप याद रखिएगा फिरोज शाह तुगलक ने का विभाग था, किसका था? फिरोज शाह तुगलक। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 49। 49 आपका है कि संगम के सदन संगम युग के संदर्भ में टोडी, मुसरी, कोरकाई इत्यादि ये किससे, ये क्या था? तो ये था आपका याद रखिएगा वाणिज्यिक गतिविधि के बंदरगाह। ये सब क्या थे? वाणिज्यिक गतिविधि के बंदरगाह, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन है कि वह दक्षिणतम राज्य जो अपने नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था, तो ये था आपका चोल। कौन था? चोल था, ऑप्शन आपका बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है 51। 51 में आपका एक साइड दिया आपका सूची 1, सूची 2। सूची 1 में है आपका राजवंश और सूची 2 में है इसकी राजधानी। तो आपको क्या करना है, मैच करना है आपको। तो चलिए देखते हैं। पल्लव है तो पल्लव का राजधानी था आपका कांची। कहाँ था? कांची, यानी आपका ए का 2 हो जाएंगे। फिर आपका पांडे, पांडे के मदुरई हो जाएंगे। फिर आपका यादव वंश, यादव का देवगिरी, कार्तिकेय, कार्तिकेय हो जाएगा आपका वारंगल। अब देख लीजिए कौन सा ऑप्शन होगा, आपका ऑप्शन बी हो जाएंगे, 2 3 4 1।
नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन है कि किस अधिवेशन में, किस अधिवेशन के दौरान किसानों की समस्या के लेकर गांधी जी से राजकुमार शुक्ल सबसे पहले मिले थे? तो ये मिला था आपका लखनऊ अधिवेशन 1916 में। यहीं पर गांधी जी को बिहार आने के लिए आमंत्रित किया था राजकुमार शुक्ल ने। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 53। 53 है कि निम्न से सबसे पहले की घटना कौन सी हुई है? तो सबसे पहले आपका हो जाएगा लाला लाजपत राय की मृत्यु, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा असहयोग आंदोलन के कारण थे? तो ये था आपका रॉलेट एक्ट, जालियांवाला हत्याकांड, हंटर कमेटी का रिपोर्ट, तीनों हो जाएंगे, ऑप्शन आपका डी हो जाएंगे, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन है कि बाल गंगाधर तिलक की सजा के पश्चात किसने दया की वकालत की थी और कहा था कि संस्कृति के, संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है? यह क्या कहा था आपका मैक्स मूलर। याद रखिएगा कौन कहा था? मैक्स मूलर, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 56। आपका 56 है। क्वेश्चन है कि पुर्तगालियों को भारतीय महिलाओं से विवाह को प्रोत्साहन करने तथा सती प्रथा पर रोक लगाने वाला वायसराय कौन था? तो ये था, याद रखिएगा, अल ब्रुक। कौन था? अल ब्रुक। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन कर रहा है कि कौन सा सुमेलित है? आपका ऑप्शन ए है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध एक्सला पॉल सैपल का संधि, बिल्कुल सही है। बी है द्वितीय कर्नाटक युद्ध पांडुचेरी की संधि, यह भी सही है। सी थ्री आपका सी है तृतीय कर्नाटक युद्ध पेरिस के संधि से समाप्त हुआ था, ये भी आपका सही है। डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका 58 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? ए है आपका आर्य महिला समाज पंडित रमाबाई, बिल्कुल सही है। बी है 18 से 50 के दशक में विधवा पुनर्विवाह एसोसिएशन विष्णु प्रसाद पंडित, ये भी सही है आपका, सॉरी विष्णु शास्त्री पंडित है, ये भी सही है आपका। सी है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के लेखक, सॉरी कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन आपका सी भी हो जाएंगे, आपका ऑप्शन डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन है कि सती चौरा घाट की घटना निम्न में से किस घटना से जुड़ी थी? तो ये आपका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 60 है। क्वेश्चन है कि असहयोग आंदोलन के दौरान इनमें से किसने अवैतनिक मजिस्ट्रेट के पद से इस्तीफा दे दिया था? तो ये दिया था महेंद्र प्रताप ने, ऑप्शन सी हो जाएंगे। क्या होगा? 60 का ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 61। ये बुक है आपका privilege to five kingdom of India के लेखक कौन है? इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये लिखा आपका हाइचे। कौन किसका है? हाइचे, याद रखिएगा किसका है? हाइचे का।
नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन है कि लॉर्ड वेलेजली ने अपने राजनीतिक उद्देश्य को पूरा करने के लिए निम्न से कौन सा उपाय का सहारा लिया था? तो ये लिया था आपका सहायक संधि प्रणाली। किसका लिया था? सहायक संधि प्रणाली का। ऑप्शन ए हो जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएंगे। बी क्या है आपका कि पहले से अधीन बनाए जा चुके शासकों को क्षेत्र हड़पना, ये भी सही है। खोरला विद्रोह आपका ए बी सी तीनों हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी के प्रमुख आश्रमों में सम्मिलित नहीं है? क्या है? सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन ए है फिनिक्स फॉर्म डरबन, बिल्कुल सही है। फिर है टॉल्स्टॉय फार्म जोहान्सबर्ग, ये भी सही है। सेवाग्राम आश्रम वार्धा, ये भी सही है। यानी 63 का आपका सभी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन क्या है? कौ-, कौन सा सुमेलित नहीं है? आप बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो आपका सभी तो सही है, तो आपका इसका आंसर होना चाहिए इनमें से कोई नहीं, जो आपका डी में होना चाहिए। डी में दिया आपका उपयुक्त सभी, ये आपका नहीं होगा, यहाँ होगा इनमें से कोई नहीं। डी में क्या होगा? इनमें से कोई नहीं, तब होगा इसका आंसर डी, नहीं तो ए बी सी तीनों सही है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन है कि इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के गतिविधियों में दो लड़कियों की महत्वपूर्ण भूमिका अदा किया, इनमें से कौन नहीं है? यानी दो किया था, इनमें से कौन नहीं है? तो आपका ऑप्शन सी हो जाएंगे, ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएंगे। कल्पना दत्त था। फिर आपका है कि प्रीतिलता वाडेदार, ये भी आपके थे। ऑप्शन ए और सी, अब सॉरी ऑप्शन ए और बी सही है। आपका पूछ रहा है कौन इसमें शामिल नहीं थे, तो आपका ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 65 है। क्वेश्चन है कि वह, वह कौन पहले मुसलमान नेता थे जिन्होंने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान फांसी दी गई? ये थे आपका आसफ उल्ला खां, ऑप्शन ए हो जाएंगे। कौन है? आसफ उल्ला खां, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन है कि किसने दुखी दुखी आत्मा दुखी हृदय जैसे ये आपके नामों के तहत लिखकर चंपारण के किसानों के दुर्दशा पर प्रकाश डाला था? तो ये डाला था आपका पीर मोहम्मद मुनीस। कौन? पीर मोहम्मद मुनीस, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन है कि कांग्रेस के 27वें अधिवेशन में जो पटना में हुआ उसके महामंत्री किसे बनाया गया था? तो महामंत्री बनाया था सच्चिदानंद सिन्हा को, लेकिन इसका अध्यक्ष थे कौन? आर एन मघलकर। कौन थे? आर एन मघलकर। यानी इसका अध्यक्ष पूछा जाए तो आर एन मघलकर हो जाएगा, लेकिन इसका महासचिव पूछा है, महामंत्री पूछा है तो महामंत्री होगा सच्चिदानंद सिन्हा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन है कि महाधिवक्ता श्री बलदेव सहाय ने किस घटना के दौरान महाधिवक्ता पद से इस्तीफा दे दिया था? महाधिवक्ता पद से इस्तीफा दे दिया था, तो ये दिया था, याद रखिएगा, 68 ये दिया था आपका भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 जो हुआ था 1942 में, इसके दौरान भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया था। ऑप्शन आपका ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर आपका है 69। क्वेश्चन है कि अभी बिहार ही ऐसा प्रांत है जो हमें रास्ता दिखा सकता है और एवं हमारे लिए उदाहरण बन सकता है। यह कथन गांधी जी ने कब दिया था? ये कथन गांधी जी ने कब दिया था? तो ये दिया था आपका 1941 में बिहार शरीफ में सांप्रदायिक दंगे के समय, सांप्रदायिक दंगे के समय। ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन है कि कलानुक्रमिक के रूप में निम्नलिखित को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। देखिए कैबिनेट मिशन, तो कैबिनेट मिशन आया था आपका 22 मार्च 1946 को। कब आया था? 22 मार्च 1946 को। फिर आपका क्रिप्स मिशन, तो क्रिप्स मिशन आया था आपका 22 मार्च 1942 को, ठीक। फिर आपका है वेवेल योजना, तो वेवेल योजना आया था आपका 14 जून 1945 को, यानी 1945 को आया था। फिर आपका है अगस्त प्रस्ताव, तो अगस्त प्रस्ताव आया था याद रखिएगा 8 अगस्त 1940 को। कब आया था? 1940 को आया था। फिर आपका है रॉयल इंडियन नेवी विद्रोह, तो यह हुआ था याद रखिएगा आपका 18 फरवरी 1946 को। कब हुआ था? 18 फरवरी 1946 को। तो आप अरेंज कर लीजिए क्या होगा, इसको अरेंज कीजिएगा तो आपका ऑप्शन सी आ जाएंगे 43152। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सॉरी 71 है आपका कि भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में के इतिहास में के संदर्भ में राजनीतिक सुधार के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये है आपका राजा राम मोहन राय, जिसे भारत के पुनर्जागरण का पिता कहते हैं, भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहते हैं और भारतीय पत्रकारिता का भी पिता कहते हैं किसे? राजा राम मोहन राय को। ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 है कि कर इनमें कौन सा, कर कौन सा कदम, कर ऐसा कौन सा कदम जिसने कंपनी के हाथों से राजनीतिक सत्ता को छीन लेने के उद्देश्य से ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया था? ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया था, तो यह था रेगुलेटिंग एक्ट 1773। ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 72, सॉरी 73 आपका 73 है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? तो आपका है सॉरी एक दिया आपका कांग्रेस के बारे में, प्रथम कांग्रेस के पारसी अध्यक्ष यानी कांग्रेस के प्रथम पारसी अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी, बिल्कुल सही है। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयबजी, यह भी सही है। यानी कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे जॉर्ज यूले, तीनों सही है, आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन 74। क्वेश्चन है कि नए विदेश व्यापार नीति के बारे में कौन सा कथन सत्य है? नए विदेश नीति के बारे में कौन सा सही है? यानी हो जाएगा आपका ऑप्शन ए 2023 से 28 के बीच यह लागू होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 75।
क्वेश्चन है कि किस पंचवर्षीय योजना का नारा तेज और तेज और अधिक समावेशी विकास की ओर था? तो ये था आपका ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। कौन सा था? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। याद रखिए कब था आपका? ये था आपका 2007 से 2012। कब था? 2007 से 2012। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन है कि भारत सरकार के बजट के आंकड़ों में ब्याज भुगतान, सब्सिडी, पेंशन किसका हिस्सा है? तो ये है आपका राजस्व व्यय का। किसका है? राजस्व व्यय का, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन है कि जीडीपी जीएनडी, जीएनडी नहीं होता आपका, जीएनपी होगा। सॉरी यहाँ क्या होगा आपका? पी होगा, जीएनपी। जीडीपी और जीएनपी में मुख्य अंतर क्या है? जीडीपी और जीएनपी में मुख्य अंतर क्या है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे, विदेशी से शुद्ध साधन आय, विदेशी से शुद्ध साधन आय। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन है कि स्थापना के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो एनएसओ का स्थापना दो हज़ार नौ सॉरी दो हज़ार उन्नीस सही है। आईआरडीए का स्थापना 1999 बिल्कुल सही है। सेबी का स्थापना 1988 बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 79, जीडीपी के भागीदारी के संदर्भ में कौन सा असत्य है? गलत आपसे पूछ रहा है। प्राथमिक क्षेत्र यानी बीस पॉइंट वन नाइन परसेंट बिल्कुल सही है। द्वितीयक क्षेत्र पच्चीस पॉइंट नाइन टू बिल्कुल सही है। तृतीयक क्षेत्र fifty three point eight nine percent बिल्कुल सही है। ए बी सी आपका सभी सही है। डी हो जाएंगे इनमें से कोई नहीं, कोई भी असत्य नहीं है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 80 क्वेश्चन है कि मुद्रास्फीति के बारे में सत्य है, यह मूल्य वृद्धि है, बिल्कुल सही है। साहूकार को लाभ होता है, यह भी सही है आपका। मुद्रा प्रसार को कम करना, यह भी सही है। ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका 81, 81 है कि आरबीआई के कोई भी बैंक एक सीमा से कम दर पर ऋण नहीं दे सकता है, यह सीमा क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है आपका एमसीएलआर। क्या कहलाता है? एमसीएलआर, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 82 क्वेश्चन है कि वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट के रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये करता है आपका अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ। कौन करता है? आईएमएफ। नेक्स्ट आपका 83 क्वेश्चन है कि दुधारू पशु के पिट्यूटरी नामक प्यूटरी नामक हार्मोन्स का इंजेक्शन देने से क्या आशय है? ये आपका कि दूध उतर जाता है, ये देने से दूध माने जो जानवर है वो जल्दी दे देते हैं। ऑप्शन बी हो जाएंगे। इसमें आपका ऑक्सीटोसिन हार्मोन होते हैं। कौन होते हैं? Oxytocin hormone. नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 84 क्वेश्चन है कि श्वेत रक्त कणिकाएं यानी डब्ल्यूबीसी का प्रमुख कार्य क्या है? तो ये आपका करता है रोगों से रक्षा का कार्य करता है। क्या करते हैं? रोगों से रक्षा का कार्य करता है। जबकि आपका आरबीसी होता है वो आपका ऑक्सीजन का परिवहन करता है।
नेक्स्ट आपका 85 क्वेश्चन है, यदि भी शरीर से ऊष्मा निरंतर निकलती रहती है फिर भी शरीर का ताप नहीं गिरता है, इसका कारण क्या है? इसका कारण क्या है? ऑप्शन ए है कि रक्त का सारे शरीर में परिभ्रमण, बिल्कुल सही है, आपका ऑप्शन ए ही हो जाएगा। नेक्स्ट है question number six eighty six, question number है आपका एटी सिक्स, करा कि माँ का दूध पीने वाले बच्चे में बोतल का दूध पीने वाले बच्चों की तुलना में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पाया जाता है? यह कम मोटा होता है, बिल्कुल सही है। बी है उसमें रोगों को प्रतिरोधी क्षमता अधिक होती है, बिल्कुल सही है। सी है उससे विटामिन और प्रोटीन अधिक मिलते हैं, यह भी आपका सही है। थ्री आपका उनकी लंबाई असमान वृद्धि होती है, यह आपका गलत है। One two three option A हो जाएंगे। कौन सही होगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे, one two three. Next question आपका है क्वेश्चन नंबर 87। 87 है कि आनुवांशिक बीजों की खेती की अनुमति किसके द्वारा दी जाती है? इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर है 88। 88 है कि मानव के शरीर में मानव शरीर की धीमी वृद्धि निम्न से किस कमी के कारण होती है? मानव शरीर की धीमी वृद्धि निम्न से किस कमी के कारण होती है? तो ये होती है आपका प्रोटीन के कारण से, ऑप्शन सी हो जाएंगे। क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 89। 89 है कि विटामिन ई की विशेषता किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो ये आपका लिंग ग्रंथियों की समान क्रिया में, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 90। क्या है आपका क्वेश्चन नंबर 90 है, 90। क्वेश्चन है कि रक्त का थक्का बनने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो विटामिन के होता है, सॉरी विटामिन आपका के होता है। क्या होगा? विटामिन के हो जाएंगे। याद रखिएगा आपका विटामिन ए की कमी से रतौंधी बीमारी होती है, विटामिन सी की कमी से आपका स्कर्वी होते हैं और विटामिन ई की कमी से आपका बंझापन होता है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 91। 91 है कि केंद्रक यूकैरियोटिक्स कोशिका में पाए जाने वाले प्रमुख कोशिकांग है। कुछ कोशिका के वयस्क अवस्था में केंद्रक नहीं पाया जाता है, तो निम्न से कौ-, कौन ऐसा कोशिका है? क्या है? निम्न से कौन ऐसा कोशिका है? तो ये आपका लाल रुधिर कणाएं, यानी आपका हो जाएगा आर बी सी। क्या हो जाएगा आपका? R B C, option A हो जाएंगे। 91 का ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 92 क्वेश्चन है कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका वहन है स्त्रियां करती है और इसका प्रकट पुरुषों में होता है। यह क्या होता है? स्त्रियां करती है लेकिन इसका प्रकट कहाँ होता है? पुरुषों में होता है। हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है, याद रखिएगा हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन, निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य सुमेलित है?
आपका है माइटोकॉन्ड्रिया, तो माइटोकॉन्ड्रिया का आपका खोज किया था अल्टमैन, बिल्कुल सही है। फिर आपका है गोल्जी का है, गोल्जी का है, तो गोल्जी का का खोज किया है कैमिलो गोल्जी, ये भी सही है। फिर आपका विटामिन्स, तो विटामिन का खोज किया है फंक ने, ये भी आपका सही है। ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 94 क्वेश्चन है कि एलिसा नामक जांच किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है आपका एच आई वी वायरस, जिसके कारण एड्स होते हैं। किसके पहचान के लिए? तो एच आई वी वायरस के पहचान के लिए करते हैं, जिसके कारण एड्स होते हैं। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 95 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मच्छर जनित रोग है? तो मलेरिया भी मच्छर से होता है, डेंगू भी होता है, चिकनगुनिया भी होता है। आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे एक से अधिक। क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका 96 नंबर 96 आपका है कि नाभिकीय चिकित्सा में, नाभिकीय चिकित्सा में प्रयुक्त होता है, तो कोबाल्ट 60 भी होता है, आपका फॉस्फोरस 32 भी होता है और आयोडीन 131 भी होता है। आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 97 क्वेश्चन है कि अम्ल वर्षा का पीएच मान कितना होता है? तो ये होता है आपका 5.6 से कम। कितना? 5.6 से कम। तो अम्ल वर्षा किसी कारण से होता है? तो एस ओ टू यानी सल्फर ऑक्साइड और एन ओ टू यानी नाइट्रस ऑक्साइड के कारण, एस ओ टू और एन ओ टू के कारण क्या होता है? अम्लीय वर्षा होता है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर आपका है 98 क्वेश्चन है कि अम्लीय और क्षारीय विलयनों में नेफ्थलीन का रंग क्रमशः है। याद रखिएगा नेफ्थलीन का रंग अम्लीय में आपका रंगहीन होता है, ये कोई कलर नहीं देता है, जबकि आपका क्षारीय में आपका गुलाबी होता है। ऑप्शन डी हो जाएंगे। क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 99 क्वेश्चन है कि सिन गैस किसका मिश्रण है? तो ये आपका C O two plus H two का है। किसका है? C O two plus H two का, एच टू का है, एच टू नहीं सॉरी। क्वेश्चन क्या होगा आपका? C O two plus H two syngas, option A हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 100 क्वेश्चन है कि बुलेट प्रूफ कांच बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस एक बहुलक का उपयोग किया जाता है? तो ये करते हैं पी क्या है? पी एम एम ए, क्या है? P M M A, option B हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 101, क्या आपका क्वेश्चन नंबर 101 है, क्या है? अग्निशामक के लिए सोडा एसिड, सॉरी अग्निशामक के लिए सोडा एसिड में होता है, क्या होता है? तो ये होगा आपका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी सोडियम बाइकार्बोनेट और सल्फ्यूरिक एसिड। क्या होता है? सोडियम बाइकार्बोनेट यानी N A H C O three, N H C O three और सल्फ्यूरिक एसिड यानी H two S O four.
H two S O four. Next आपका है क्वेश्चन नंबर 102। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित धातुओं को पानी के प्रति उनकी प्रतिक्रिया को बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ये, ये हो जाएगा आपका सबसे अधिक सोडियम, फिर मैग्नीशियम, फिर होगा जिंक, सबसे कम आयरन। ऑप्शन ए हो जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 103। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी राशि अदिश है, यानी स्केलर है। तो स्केलर होता है आपका ये हो जाएगा वर्क यानी कार्य, ऑप्शन सी हो जाएंगे। जबकि आपका त्वरण क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है यानी सदिश राशि है। फिर आपका आवेग क्या है, ये भी आपका वेक्टर क्वांटिटी है यानी सदिश राशि है। और भी आपका अदिश राशि कौन है, जैसे द्रव्यमान क्या आपका अदिश राशि है, क्या है द्रव्यमान ये आपका अदिश राशि है, जबकि भार आपका सदिश राशि है। याद रखिएगा द्रव्यमान आपका अदिश राशि है, भार आपका सदिश राशि है। इसी तरह आपका विद्युत धारा क्या है, अदिश राशि है, विद्युत धारा क्या आपका अदिश राशि है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 104। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में संस्थापक के रूप में असत्य है, कह कौन सा असत्य है। ठीक, देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन ए है यूट्यूब, यानी यूट्यूब आपका ये है स्टीव चेन, बिल्कुल सही है। फिर आपका फेसबुक मार्क जुकरबर्ग, ये भी सही है। ट्विटर जैकी डोर्सी, ये भी सही है। ये सभी का क्या है, संस्थापक है, ऑप्शन डी हो जाएंगे। उ-, इनमें से कोई नहीं, कोई भी असत्य नहीं है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 105। क्वेश्चन क्या है, आपको इसमें मैच करना है। 105 में क्या करना है, आपको मैचिंग करना है 105 में। ठीक है, आपको ऑप्शन भी हम दिखा देते हैं, एक मिनट में आपको। ठीक, अब देखिए क्या आपका सबसे पहले इसको पकड़िए हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर से क्या मापते हैं, आपेक्षिक आर्द्रता। हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापते हैं, यानी आपका बी का क्या हो गया, 1 हो गया। अब देखिए सिर्फ आपका ऑप्शन सी में है बी का 1। ऐसे भी आप बना सकते हैं एग्जाम में, आपका एक दो ऑप्शंस भी आप एलिमिनेट कर सकते हैं। नहीं तो चलिए हम पूरा मिलाते हैं। आपका बी का क्या हो जाएगा, आपका बी का हो जाएगा आपका यानी 1 हो जाएंगे, बी का आपका 1 हो जाएंगे। फिर आपका रेडियोमीटर, तो रेडियोमीटर से हम विकिरण की तीव्रता मापते हैं, यानी ए का 2 हो जाएंगे। फिर आपका टेकोमीटर, तो हम टेकोमीटर से घूर्णन गति मापते हैं, यानी सी का 4 हो जाएंगे। फिर आपका एनिमोमीटर है, तो हम इससे मापते हैं वायु का वेग, क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 106। क्वेश्चन है कि पृथ्वी के तल से पलायन वेग क्या होगा, एस्केप वेलोसिटी। तो ये होता है, आप याद रखिएगा 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। एस्केप वेलोसिटी ये होता है आपका कि पृथ्वी की सतह से कितने मिनिमम स्पीड से फेंका जाए कि वो आपका दोबारा वापस लौट कर ना आए, यानी अंतरिक्ष में चला जाए, इसको बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी। तो ये होता है आपका 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 107। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बम केवल जीव जीवधारियों को प्रभावित करता है, भवनों आदि को नहीं। ये आपका हो जाएगा न्यूट्रॉन बम, ऑप्शन ए हो जाएंगे, न्यूट्रॉन बम ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका 108।
क्वेश्चन नंबर 108 है कि भारत एवं विश्व के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है। तो भारत का सबसे तेज है परम सिद्धि और विश्व का सबसे तेज है आपका फ्रंटियर, जो आपके अमेरिका का सुपर कंप्यूटर है। ऑप्शन आपका ये हो जाएंगे, भारत का सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि और अमेरिका का सबसे तेज फ्रंटियर। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 109। क्वेश्चन है कि एक कृत्रिम उपग्रह विषुवत रेखा पर एक निश्चित स्थिति के ठीक ऊपर देखा जा सकता है। यह उपग्रह ऑप्शन ए है कि अंतरिक्ष में स्थिर रहता है, पृथ्वी के चारों ओर एक वर्ष में चक्कर लगाता है। बिल्कुल आपका बी सही हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 110 क्वेश्चन है कि यदि हम लोलक को किसी द्रव में से भरे बर्तन में लटका दे तो क्या होगा? ये क्या होगा आपका? लोलक शीघ्र ही रुक जाएगा, लोलक शीघ्र ही रुक जाएगा। लोलक का टाइम पीरियड क्या होता है आपका? टी बड़ा होता है two pi root under L by G. क्या होता है? Two pi root under L by G. Next आपका है क्वेश्चन नंबर 111। क्वेश्चन यह है कि हरे सॉरी हीरे, कांच और पानी में प्रकाश का वेग निम्न से में घटते यानी क्रम में घटता है, कौन सा होगा? याद रखिएगा जिसका अपवर्तनांक, जिसका आपका अपवर्तनांक अधिक होगा उसमें आपका वेग क्या होगा? कम होगा। जिसका अपवर्तनांक अधिक होगा उसमें प्रकाश का वेग कम होगा। और एक चीज़ और याद रखिएगा, क्योंकि आपका अपवर्तनांक बराबर होता है सी बाय we. क्या होता है? सी बाय we. यहाँ देख सकते हैं आपका जो म्यू यानी अपवर्तनांक होता है वह इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है स्पीड ऑफ लाइट, यानी स्पीड के क्या होता है आपका? इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो हम कह सकते हैं कि जिसका अपवर्तनांक कम होगा उसका उसमें वेग अधिक होगा, जिसका अपवर्तनांक अधिक होगा उसमें वेग कम होगा। तो आप देख लीजिए ऑप्शन से, ऑप्शन देखते हैं। हीरा, तो हीरा तो हीरा का अपवर्तनांक आपका सबसे अधिक होता है, इसका इसमें वेग आपका सबसे कम होगा। तो आपका ऑप्शन बी ऐसे ही दिख रहा है, क्योंकि हीरा का अपवर्तनांक आपका सबसे अधिक होता है। कितना होता है इसे भी आप याद रखिए, कितना होता है तो ये होता है आपका टू पॉइंट टू फोर। कितना होता है हीरा का? Two point sorry four two. कितना होता है? Two point four two. कांच का कितना होता है? तो कांच का याद रखिएगा ये होता है आपका वन पॉइंट फाइव। कितना होता है कांच का? वन पॉइंट फाइव। पानी का होता है वन पॉइंट थ्री थ्री। तो ये अपवर्तनांक है, पानी का वन पॉइंट थ्री, कांच का वन पॉइंट फाइव और हीरा का टू पॉइंट फोर टू। तो सबसे कम किसका अपवर्तनांक है आपका? पानी का, इसीलिए इसमें वेग स्पीड सबसे अधिक होगा। इसके बाद कांच का, तो कांच का होगा सबसे अधिक आपका हीरा का अपवर्तनांक है, तो हीरा में सबसे कम वेग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 112।
क्वेश्चन है कि गुटेनबर्ग असंबद्धता किससे पृथक करता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बाहरी और आंतरिक मेटल को। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 113। क्वेश्चन है कि पार पाक जलमरुदय मध्य मन्यार की खाड़ी द्वारा निर्मित संकरे समुद्री जलमार्ग के कारण इनमें से कौन सा देश भारत से अलग करता है? तो ये करता है आपका श्रीलंका। भारत श्रीलंका के बीच आपका पाक जल संधि है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 114, निम्न से किसे किसको सह्याद्री पर्वतमाला भी कहते हैं? तो पश्चिमी घाट को सह्याद्री भी कहते हैं, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट है 115 क्वेश्चन है निम्न से कौन सा जल संयोजक इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप को मलेशिया से अलग करता है? इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप को मलेशिया से अलग करता है, ये आपका मलक्का जल संधि, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 116। क्वेश्चन है कि मौसम बदलने का क्या कारण है? तो ये आपका पृथ्वी, पृथ्वी का सूर्य की ओर चक्कर लगाना और अपने अक्ष पर झुका होना, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 117, 117 है कि निम्न में से कौन सा वृष्टि छाया क्षेत्र का उदाहरण है? तो ये आपका ए बी सी तीनों है, इसलिए आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 118 है कि भारत के क्षेत्रीय सीमा तट से कितने किलोमीटर तक समुद्री ओर फैली है? तो ये आपका उन्नीस इक्कीस पॉइंट नाइन किलोमीटर, इक्कीस पॉइंट नाइन किलोमीटर आपका ऑप्शन बी हो जाएंगे। याद रखिएगा इक्कीस पॉइंट नाइन किलोमीटर या बारह समुद्री मील, बारह समुद्री मील, कितना? बारह समुद्री मील। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 119 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व के तीन प्रमुख नदी तंत्रों नर्मदा, जोजिला और सोन नदी का उद्गम स्रोत है? तो ये आपका अमरकंटक, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 120 कि निम्नलिखित में से कौन सा अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है? तो ये आपका फॉकलैंड का जलधारा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट है 121 क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना 2 की घोषणा का लक्ष्य निम्न में से कौन सा शहरी के लिए किया गया है? निम्न में से कौन सा शहरी के लिए किया गया है? तो आपका शौचालय का निर्माण बिल्कुल सही, बी का हर घर जल का नल ये बिल्कुल सही है, हर घर पक्की गली और नलिया ये भी सही है, ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है 122, हरित जीविका हरित बिहार अभियान किस मंत्रालय के अंतर्गत शुरू किया गया है? तो आपका 122 का हो जाएगा ऑप्शन ए, पर्यावरण एवं जलवायु परि-, परिवर्तन विभाग के सहयोग से जीविका द्वारा। नेक्स्ट है 123 क्वेश्चन है, हाल ही हाल ही के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार मुताबिक बिहार के प्रति व्यक्ति आय कितने हैं? तो ये आपका चौवन हज़ार तीन सौ तिरासी है, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस कि बिहार के उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो ये आपका विनोद यानी जस्टिस विनोद चंद्रन है, ऑप्शन ए है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय पटना का कमिश्नर कौन था? पटना का कमिश्नर कौन था? तो ये था आपका विलियम टेलर। कौन थे? विलियम टेलर, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका 126 कि इनमें से किस ग्रंथ में आधुनिक बिहार की राजधानी सॉरी आधुनिक बिहार की जानकारी प्राप्त होती है? तो आपका शतपथ ब्राह्मण, महाभारत, शाक्य अरण्यक, आपका ऑप्शन सी होना चाहिए इसका, sorry option A B C तीनों सही है, आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे। क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस। एक सौ सत्ताईस है कि बिहार के संदर्भ में कौन सा असत्य है? यहाँ पर ये क्या है? असत्य है। ये है आपका कि लोकसभा सीट 40 बिल्कुल सही है, विधानसभा 243 बिल्कुल सही है, विधान परिषद 75 बिल्कुल सही है, ए बी सी तीनों सही है, आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे, इनमें से कोई नहीं। और एक चीज़ और याद रखिए कि राज्यसभा सीट कितना है बिहार में? तो आपका राज्यसभा सीट 16 गो है, 16 राज्यसभा सीट है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 128 क्वेश्चन है कि बिहार की तराई प्रदेश विस्तृत सॉरी विस्तृत है। बिहार की तराई प्रदेश प्रदेश प्रवेश नहीं होगा, प्रदेश होगा, प्रदेश विस्तृत है। तो यह आपका छोटा नागपुर पठार के उत्तरी कगार के समांतर से अधिक, बिल्कुल सही है। भारत नेपाल सीमा के समांतर, ये भी सही है। रोहतास पठार के पूर्वी कगार के समांतर, ये भी सही है। उपयुक्त सभी हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएंगे आपका उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस क्वेश्चन है कि बिहार की सोमेश्वर श्रेणी है। बिहार की सोमेश्वर श्रेणी है। ऑप्शन ए है कि पारसनाथ पहाड़ी से पुराना, बिल्कुल सही है। बी है कि राजमहल की पहाड़ी से पुराना जीवन ग्रामीण, ये भी सही है। खड़गपुर पहाड़ी से पुराना, और सी ऑफ ये भी सही है। ऑप्शन डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी, सभी आपका सही है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 130 क्वेश्चन है कि बिहार कृषि विकास रोड मैप 4 की समय सीमा है, तो ये आपका 2023 से 2028 है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 131 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही है। एक साइड नहर दिया है और एक साइड इससे प्रभाव, प्रभाव क्षेत्र दिया है। त्रिवेणी नहर पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, बिल्कुल सही है। फिर आपका पूर्वी सोन नहर पटना, गया, भोजपुर, औरंगाबाद, ये भी सही है। फिर आपका है पश्चिमी कोसी नहर बेगूसराय, दरभंगा, मधुबनी, ये भी सही है। इसका आंसर होना चाहिए उपयुक्त सभी, तो इसमें डी में दिया इनमें से कोई नहीं, इसका ये नहीं होगा, आपका इसमें कुछ मिस्टेक है, डी में होना चाहिए उपयुक्त सभी, सभी, इसलिए आपका ऑप्शन डी होना चाहिए, लेकिन चलिए ऑप्शन डी नहीं है तो ए बी सी तीनों हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 132।
क्वेश्चन है कि बिहार में कौन सा एकमात्र जिला है जहां ईडी रेशम का उत्पादन होता है? तो ये आपका भागलपुर, ऑप्शन ए हो जाएंगे। यदि आप बिहार स्पेशल का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में चले जाइएगा, वहाँ चैनल पर आपका प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। वहाँ पर हम बिहार स्पेशल का क्वेश्चन करवा चुके हैं। यहाँ से आप बिहार स्पेशल एक बार जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि आपका 25 से 30 क्वेश्चन आपका बिहार स्पेशल पूछे जाते हैं, तो बहुत मायने रखता है आपका 25 से 30 क्वेश्चन, इसलिए आपको बिहार स्पेशल पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा। तो आप यहाँ से बिहार स्पेशल का वीडियो देख लीजिएगा। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन है 133। क्वेश्चन है कि बिहार के कुछ नगरों और उससे संबंधित उद्योगों को जोड़ा प्रस्तुत है, तो गलत जोड़ा बताइए। क्या करा, गलत जोड़ा को बताना है। हाजीपुर प्लाईवुड उद्योग बिल्कुल सही है, समस्तीपुर कागज लुगदी ये भी सही है, पूर्णिया जूट ये भी सही है। आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं गलत है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 134। क्वेश्चन है कि एक जिला एक उत्पाद के मामले में असत्य है। एक जिला एक उत्पाद के मामले में असत्य है। ऑप्शन ए है मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर सुजनी कटाई कढ़ाई, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। गया है स्टोन क्राफ्ट, बिल्कुल सही है। दरभंगा है हाथ की कढ़ाई, दरभंगा में आपका हाथ की कढ़ाई नहीं है, आपका यहाँ पर पेंटिंग है, मिथिला पेंटिंग, तो आपका ऑप्शन सी गलत हो जाएगा। पटना है टिकुलू पेंटिंग, ये बिल्कुल सही है, आपका ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 135 है कि बिहार में सर्वाधिक अनुसूचित जातियों की संख्या किस जिले में है? तो ये आपका गया में है, ऑप्शन बी हो जाएंगे। ये सभी आपका बिहार स्पेशल से क्वेश्चन है। क्वेश्चन 136 है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? विश्व एशियाई खेल 2026 कहाँ होगा? तो नागोया जापान में होगा। तेईसवां फुटबॉल विश्व कप 2026 कहाँ होगा? अमेरिका, कनाडा, मैक्सिको में होगा। इसीलिए आपका ऑप्शन सी हो जाएंगे, ए एंड बी दोनों सही है। नेक्स्ट आपका 137 क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन का 12वां मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? यानी विश्व व्यापार संगठन का 12वां मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ हुआ? तो ये हुआ आपका जिनेवा में। जिनेवा में ही इसका आपका मुख्यालय भी है विश्व व्यापार संगठन का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 138। क्वेश्चन है कि भारत में नैनो तकनीक के जनक के रूप में किसे जाना जाते हैं? तो जाना जाता है आपका C C N R Rao, option B हो जाएंगे। नेक्स्ट है एक सौ उनचालीस क्वेश्चन है कि निम्न से कौन सा सुमेलित है? आर्सेनिक पटना, भोजपुर, खगड़िया प्रभावित जिला आपका। नाइट्रेट अरवल, बांका, भागलपुर ये भी सही है। आयरन बिहार के सभी जिला, ऑप्शन डी हो जाएंगे। उपयुक्त सभी, सभी सही है।
नेक्स्ट आपका 140, 140 से आपका 150 तक आपका मैथ्स का प्रश्न है, मैथ और रीजनिंग का प्रश्न है। तो चलिए हम यहाँ से शुरू करते हैं। क्वेश्चन है कि एक लगातार संख्या को 3 5 2 से भाग देने पर 2 3 1 शेषफल प्राप्त होता है, तो बताइए कि वह संख्या क्या होगी जबकि अंतिम 7 है। देखिए क्वेश्चन ये नहीं, आपका क्वेश्चन ये है कि किसी संख्या में 3 से भाग देते हैं, फिर जो आपका भागफल आता है उसमें हम 5 से भाग देते हैं। एक सेकेंड, पहले किसी संख्या में हम क्या करते हैं 3 से भाग देते हैं, जो आपका भागफल आएगा 3 से भाग देंगे तो शेषफल तो 2 आएगा, लेकिन जो आपका भागफल आएगा उसमें हम 5 से भाग देंगे तो शेषफल क्या आएगा 3 आएगा। फिर उससे उसके भागफल में हम 2 से भाग देंगे तो शेषफल आपका 1 आएगा। ये है आपका प्रश्न। तो इस प्रश्न को आप ऑप्शन से ही बनाना बनाइए तो अच्छा रहेगा। आपका ऑप्शन बी हो जाएंगे। देखिए 236 में आप पाँच तीन से भाग दीजिए, पहले 3 से भाग दीजिए तो तीन सत्ते इक्कीस आपका आ जाएगा कितना 26 आ जाएगा। फिर आप भाग दिए 3 से तो तीन अट्ठे चौबीस, कितना शेषफल आ गया आपका 2 आ गया। तो आपका एक सेकेंड कितना था तीन सत्ते इक्कीस यानी 7 था, फिर था आपका तीन अट्ठे तीन अट्ठे चौबीस, सेवेंटी एट था। इसमें आप 5 से भाग दीजिए, दो पाँच इक्यावन पाँच, फिर दो पाँच छः पच्चीस, तीन आया शेषफल। यानी ऐसे ही करना है, जो उसका भागफल में आएगा उसमें इससे भाग देना है। आपका ऑप्शन बी आ जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 141 क्वेश्चन है कि इतने अक्षरों को कितने अलग-अलग तरीके से क्रमबद्ध किया जा सकता है। तो कितने अक्षर 1 2 3 4 5 6 है, 3 3 6 है तो 6 का फैक्टोरियल हो जाएगा बटे कितना बार कौन रिपीट है तो आर आपका 2 बार रिपीट है तो 2 का फैक्टोरियल। फिर आपका है आपका यू 2 बार है तो 2 का फैक्टोरियल है। इसको आप कैलकुलेट कीजिएगा तो आपका आ जाएगा 180। इसे कैलकुलेट कीजिएगा आपका आ जाएगा 180। इसको तोड़ना नहीं आता, देखिए ऐसे करेंगे 6 के फैक्टोरियल है तो 6 गुने 5 गुने 4 गुने 3 गुने 2 गुने 1 तक होगा। फिर आपका 2 का था 2 गुने 1, फिर होगा आपका 2 गुने 1, इसे काट दीजिए 2 दूनी 4 हो जाएगा, फिर 2 से 2 कट जाएगा, छः पंचे तीस, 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 तीस तिया नब्बे, नब्बे दूना एक सौ अस्सी, ऑप्शन ए आ जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर आपका है 142। 142 है कि 6 सेंटीमीटर आधार वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल उस, उस वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर हो। यहाँ थोड़ा मिस्टेक लग रहा है। 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले आधार वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल उस वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर हो, यानी आपको 6 सेंटीमीटर क्या लेना है, आपको त्रिभुज का आधार लेना है और वृत्त का त्रिज्या भी लेना है। तो क्या करेंगे, दोनों का क्षेत्रफल बराबर कर दीजिए। क्या होता है वन बाय टू आधार गुने ऊंचाई ये होगा त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा आपका pi r square, pi r square. R की जगह आप सिक्स लीजिए और यहाँ पर एक जगह सिक्स लीजिए, आपका एच का वैल्यू यहाँ से आ जाएंगे। इसे कैलकुलेट कर लीजिएगा, आपका ऑप्शन ए आ जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर आपका वन फोर्टी थ्री। देखिए ये रीजनिंग का क्वेश्चन आपका बहुत ही शानदार प्रश्न है। यहाँ पर करा क्या होगा, अब सोचिए, यहाँ पर सत्रह है, चौबीस है, छः है, फिर आपका आठ है, पच्चीस है, दस है। आप ऊपर से देखिए, इधर से आपका सत्रह है, आठ है, बारह है। अब सोचिए कैसे होगा। देखिए इसमें ऐसा किया गया है कि इस तीनों को आप ऐड कीजिए, तीनों को ऐड कीजिए तो आपको साठ आएगा, तीनों को ऐड कीजिएगा आपको साठ आएगा, और आपका बाकी जो भी संख्या है उसको भी जोड़ कर आपको साठ ही आना चाहिए। ऐसा लॉजिक यहाँ पर लगाया गया है। तो इसको आप बाकी को जोड़िएगा तो आपका फिफ्टी थ्री आएगा। कितना आएगा? फिफ्टी थ्री आएगा। तो साठ में से फिफ्टी थ्री घटा दीजिए, यानी यहाँ पर क्या होना चाहिए? सात होना चाहिए। ऑप्शन आपका ए आ जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर one forty four, one forty four है। वन फोर्टी फोर क्या है? एक दुकानदार अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट की छूट पर रेडियो को बेचने पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करता है। तो बताइए रेडियो के अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा। देखिए मान लेते हैं अंकित मूल्य आपका क्या है, एक्स है। इसमें से क्या करते हैं, पच्चीस पंद्रह परसेंट डिस्काउंट दिए तो ये आ गया आपका पचासी एक्स बाई हंड्रेड, ये हो गया आपका। ठीक, अब कह रहा है क्या, इसमें कितना लाभ होता है, तो पच्चीस परसेंट लाभ होता है, यानी यही आपका क्या है, इतना ही हम बेचते हैं ना, इतना ही बेचते हैं ना पंद्रह परसेंट डिस्काउंट के बाद, तो यही आपका हो गया विक्रय मूल्य। तो देखिए एक सौ पच्चीस परसेंट हो गया आपका कितना, पचासी एक्स बाई हंड्रेड, ये होगा आपका एक सौ पच्चीस परसेंट। तो आपका यहाँ से सौ परसेंट निकालिएगा तो ये आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, आ जाएगा आपका पचासी एक्स बट्टे एक सौ पच्चीस आ जाएगा। इससे आपका ये आपका आ गया क्या, क्रय मूल्य आ गया। इसे काटिएगा, सत्रह पंचे पचासी, पच्चीस पंचे सवा सौ, तो ये क्रय मूल्य है, ये आपका क्या है, ये अंकित मूल्य है। तो दोनों का अनुपात आ गया आपका पच्चीस अनुपात सत्रह, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस। इसमें देखिए सभी का कोड लिखा गया है। तो देखिए डी का फोर हो जाएगा, फिर ओ का आपका कोड क्या होता है, तो ओ का होता है आपका पंद्रह, ठीक है, ओ का होता है पंद्रह, पंद्रह लिख दीजिए। फिर आपका सी है तो सी का थ्री होता है, फिर आपका के है तो के का कोड होता है, याद रखिएगा के का होता है ग्यारह, ग्यारह हो जाएगा। फिर आपका ई है, ई का होता है फाइव, फिर आपका के है तो टी है तो टी का होता है ट्वेंटी। तो देख लीजिए आपका ऑप्शन बी आ जाएंगे, क्या होगा, ऑप्शन बी आ जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी सिक्स। देखिए ये भी बहुत अच्छा प्रश्न आपका। यहाँ देखिए टेन है, फिर आपका सेवन है। आप इसमें क्या कीजिए, आप घटाइएगा फिर भी नहीं बनेगा आपका, जोड़िएगा फिर भी आपको नहीं आएगा। देखिए आपका क्या किया गया है, टेन है तो आपका टेन को क्या किया, वन से मल्टीप्लाई कीजिए, माइनस थ्री कर दीजिए, सेवन आ जाएगा। फिर आपका सात आया, सात को आप दो से मल्टीप्लाई कीजिए, इसे माइनस थ्री कीजिए। इसी तरह से आप यहाँ पर तीन से मल्टीप्लाई कीजिए, ग्यारह या तैंतीस में से तीन गया तो तीस। इसी तरह से आपका यहाँ पर तीस में चार से मल्टीप्लाई कीजिए, माइनस तीन कीजिए तो एक सौ बीस, एक सौ बीस में से तीन, सॉरी एक सौ, हाँ एक सौ बीस, एक सौ बीस में से तीन गया एक सौ सत्रह। अब यहाँ क्या करेंगे तो एक सौ सत्रह में आपको चार से आप क्या कीजिए, चार से हो गया पाँच से कीजिए, पाँच से गुना कीजिए और माइनस तीन कीजिए, तो ये आ जाएगा आपका ऑप्शन सी आ जाएंगे पाँच सौ बिरासी। नेक्स्ट आपका एक सौ सैंतालीस है। क्वेश्चन देखिए क्या है कि वो छोटी से छोटी संख्या कौन सी होगा जिसमें छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह से विभक्त करने पर प्रत्येक दशा में दो शेष बचे। कुछ नहीं करना आपको, सभी का आपका क्या करना है, एलसीएम करना देना, इसमें टू को ऐड कर देना है। तो आप सिक्स, नाइन और ट्वेल्व, पंद्रह, अठारह को आप क्या कीजिए, एलसीएम कीजिए तो आपका आएगा एक सौ अस्सी। बहुत आसान है, आपका एलसीएम आ जाएगा, एलसीएम करना आता होगा आप लोगों को। तो एक सौ अस्सी आएगा, इसमें टू आप ऐड कर दीजिए तो आपका आ जाएगा एक सौ बिरासी आ जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 148 क्वेश्चन है कि एक थैले में तीन लाल और पांच हरे गेंद है, इनमें से एक गेंद निकाली जाती है तो क्या संभावना है कि वह गेंद लाल हो। तो वह गेंद लाल हो तो लाल कितना आपका तीन है, तीन है, टोटल कितना आपका पाँच तीन आठ है, तो तीन बट्टे आठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर है आपका एक सौ उनचास। क्वेश्चन कह रहा है एक पहिया का व्यास क्या है, two one point two six है, तो व्यास इतना है तो त्रिज्या कितना होगा, इसका आधा कर दीजिए आपका आ जाएगा, आधा कीजिएगा तो आपका आ जाएगा कितना आएगा, एक सेकेंड, हाँ जीरो पॉइंट सिक्स थ्री आ जाएगा। कितना आएगा, जीरो पॉइंट सिक्स थ्री आ जाएंगे। कह रहा पाँच सौ चक्कर में पहिए द्वारा तय की गई दूरी, तो एक चक्कर हम जानते हैं कितना करता है, टू पाई आर, जो इसका परिधि हुआ उतना ही दूरी तय करेगा एक चक्कर में। इसमें आप क्या कीजिए पाँच सौ गुना कर दीजिए, आपको पाई का मान पता होता है बाईस बटे सात होता है, आर का मान यहाँ आ गया जीरो पॉइंट सिक्स थ्री और गुने आप क्या कर दीजिए पाँच सौ कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो वन फोर्टी नाइन का आपका ऑप्शन बी आ जाएंगे, उन्नीस सौ अस्सी कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर 150। क्वेश्चन है एक समबाहु त्रिभुज के अंतर्गत एक वृत्त बनाया गया है, ठीक है, यह त्रिभुज है समबाहु, उसके अंदर क्या होगा वृत्त बनाया गया, इसका त्रिज्या मान लीजिए आर है और इसका आपका साइड जो है मान लीजिए ए है, तो यहाँ से यहाँ आपका आधा कितना होगा ए बाय टू होगा। एक आप रिलेशन इसमें याद रखिएगा, एक रिलेशन आप याद रखिएगा कि आपका होता है आर आपका हो जाएगा ए बराबर two root three into R. क्या होता है, ए बराबर two root three into R. क्या होता है, ए बराबर two root three into R. इसे आप याद रखिएगा तो आपको क्वेश्चन बनाने में आसानी होगा।
इसे आप याद रखिएगा, क्वेश्चन बनाने में आपको आसानी होगा। तो इससे क्या होगा, अब दिया है कि वृत्त का क्षेत्रफल दिया है 231, तो हम जानते हैं पाई आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा 231। यहाँ से आप आर के वैल्यू यहाँ रख दीजिएगा, आप आर के वैल्यू यहाँ रख दीजिएगा और उसके क्या कर रहा है कि त्रिभुज का परिमाप, तो क्या होता है थ्री गुने भुजा, तो थ्री गुने एक कीजिएगा, एक का मान यहाँ से आपका आ जाएगा, उसमें तीन से क्या करना आपको गुना करना है, तो आपका ऑप्शन ए आ जाएंगे तिरसठ पॉइंट तिरसठ रूट टू, तिरसठ रूट टू। चलिए हम बना ही देते हैं, चलिए ठीक है, चलिए पाई ठीक R square R square pi R square बराबर दो सौ इकतीस है, इसको काटिए ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह का ग्यारह, यहाँ से आपका आर का वैल्यू आ जाएगा क्या इक्कीस गुने सात बटे टू का रूट। ध्यान दीजिए इक्कीस गुने सात बटे टू का रूट, हम इक्कीस को लिख सकते क्या सात तिरी इक्कीस, तो सात सात एगो सात बाहर आ जाएगा, अंदर बच जाएगा आपका थ्री। देखिए क्या लिख सकते हैं, आर को हम लिख सकते हैं क्या सात into root three by two, ये आ गया आपका आर। हम क्या करेंगे पहले ए निकालेंगे, तो ए बराबर होता है याद रखिएगा टू रूट थ्री, सॉरी एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ two root three into R होता है, ठीक है, ए बराबर two root three into R. यहाँ से आप आर के वैल्यू रखिए तो टू रूट थ्री आर के वैल्यू हो जाएगा सेवन इंटू रूट थ्री बटे रूट टू, तो रूट थ्री टू से टू को काटिएगा तो रूट टू आ जाएगा, और रूट थ्री गुने थ्री की जगह तो रूट थ्री गुने रूट थ्री की जगह तो थ्री आ जाएगा, यानी सात थ्री इक्कीस आपका आ जाएगा। यहाँ से आपका एक वैल्यू कितना आ जाएगा इक्कीस रूट इक्कीस रूट टू आ जाएगा, कितना आएगा इक्कीस रूट टू। हम जानते हैं त्रिभुज का परिमाप होता है थ्री गुने भुजा, तो ये हो जाएगा आपका इक्कीस रूट टू गुने थ्री हो जाएगा, यानी आपका आ जाएगा तिरसठ रूट टू आ जाएंगे, ऑप्शन आपका ए हो जाएंगे। तो ये था आपका आज का सेट नंबर वन, ये था आस्था IAS का set number sorry test number one था आपका। ये था आपका फुल टेस्ट, क्या था फुल टेस्ट था। इसी तरह हम आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको आस्था IAS का सेकंड टेस्ट लेकर आएंगे। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।